पूरी दुनिया में इजरायली सेना अपनी मॉडर्न सैन्य टेक्नोलॉजी के लिए जानी जाती है, लेकिन उसके बावजूद मिडिल ईस्ट में वो चारों तरफ से घिर चुकी है। और इस कड़ी में ईरान और hezbollah ऐसे दो किरदार हैं जो israel के अस्तित्व के लिए खतरा बनते जा रहे हैं। हालाँकि hezbollah israel की ताकत से भली भांति वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद hezbollah के प्रमुख हसन नसरल्लाह डंके की चोट पर कह रहे हैं कि अगर israel के टैंक लेबनान में घुसे तो उनका नामो निशान मिट जाएगा। और नसरल्लाह के इस बयान से एक सवाल खड़ा हुआ है, वो ये कि अगर israel लेबनान पर हमला करता है तो क्या hezbollah के पास वो मॉडर्न हथियार हैं जिनसे वो israel को हरा सकता है? तो आपको बता दें कि कुवैत के न्यूज़पेपर अल जरीदा ने अपनी एक रिपोर्ट में एक बड़ा खुलासा किया है। अल जरीदा का कहना है कि ईरान की कुद्स फोर्स ने hezbollah समेत मिडिल ईस्ट में अपने प्रॉक्सी संगठनों को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक ऑर्डिनेंस यानी Electromagnetic Bomb सप्लाई किए हैं, जिनसे israel के लिए बचना नामुमकिन हो जाएगा। और अगर यह बात सच होती है तो israel के लिए यह परमाणु खतरे के बराबर हो सकता है। लेकिन सवाल यह उठता है कि आखिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक ऑर्डिनेंस या बम होते क्या हैं? तो आपको बता दें कि ये एक ऐसा हथियार या विस्फोटक है जो israel के संचार तंत्र और रेडार को बंद कर सकता है। और इसको लेकर डिफेंस इंडस्ट्री के लिए सैन्य तकनीक विकसित करने वाली एसगार्ड सिस्टम के सीईओ रोटेम मेटल ने यह जानकारी दी है। और इस इलेक्ट्रॉनिक ऑर्डिनेंस को लेकर रोटेम ने अल जरीदा से कहा कि कल्पना करें कि जिस इमारत में आप रहते हैं उसमें बिजली गिरती है। बिजली की छड़ या एंटीना पर नहीं, बल्कि पूरी इमारत पर, जिससे सभी बिजली के पैनल, वाटर हीटर, पानी और बिजली के सिस्टम, घरेलू उपकरण, कंप्यूटर, टेलीविजन सिस्टम और यहां तक कि जीवन रक्षक मेडिकल प्रणाली भी काम करना बंद कर देती है। ये बिजली की कटौती की तरह है, लेकिन इस मामले में सिस्टम अंदर से भी जल सकते हैं, जैसे कि बिजली का शॉर्ट सर्किट होता है।
रॉटम ने अपने बयान में आगे कहा कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक ऑर्डिनेंस का सबसे ज़्यादा खतरा सैन्य अड्डों, रणनीतिक ठिकानों, डिसैलिनेशन सिस्टम और israel के पावर ग्रिड पर है। हालाँकि यह ठीक ठाक कहना असंभव है क्योंकि इतिहास में अभी तक ऐसे हथियार का इस्तेमाल नहीं हुआ है और इसे बनाने के लिए कोई स्रोत या संदर्भ उपलब्ध नहीं है। और बड़ी बात यह है कि जब रॉटम से पूछा गया कि यह हथियार किसी इलेक्ट्रिक लहर या पारंपरिक हथियार और रॉकेट की तरह है, तो उन्होंने जवाब दिया कि यह कम ऊंचाई पर उड़ने वाला एक ड्रोन हो सकता है। यह बिल्कुल हूती द्वारा अपग्रेड किए गए समद थ्री ड्रोन की तरह हो सकता है, जिसने तेल अवीव में अमेरिकी दूतावास के पास हमला किया था और सिर्फ़ गन पाउडर के साथ काइनेटिक वॉरहेड के बजाय ड्रोन के सामने वाले हिस्से पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स को सक्रिय तंत्र को लगाया जा सकता है, जो ड्रोन की उड़ान और टारगेट के संपर्क में आने के बाद सक्रिय हो सकता है। आपको बता दें कि hezbollah को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बमों को देकर iran अपना एक बड़ा मकसद हासिल करना चाहता है। iran israel के खिलाफ दो नए फ्रंट खोलना चाहता है। अगर israel लेबनान पर आक्रमण करता है तो वो गोलन में सीरियाई प्रतिरोधियों को israel के खिलाफ लामबंद करेगा और इससे गैलीली फ्रंट पर भी एक नया मोर्चा खुल जाएगा और ऐसा करके iran israel के लिए खतरा पैदा करना चाहता है। हालाँकि अल जरीदा का कहना है कि उसे सूत्रों ने बताया कि hezbollah के पास पहले से ही ऐसे बम और मिसाइलें हैं जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक हथियार लेकर जा सकते हैं। और iran की रेवोल्यूशनरी गार्ड फोर्स ने बीते दिनों इन बमों को hezbollah को डिलीवर किया है। इसके अलावा iran ने hezbollah को पहले से ही ऐसे हथियार दिए हैं जिनका ट्रायल के तौर पर इस्तेमाल hezbollah israel पर कर रहा है और इसका एक डेटा बैंक भी बन रहा है, जिसमें यह जानकारी इकट्ठा की जा रही है कि कौन से हथियार israel के एयर डिफेंस सिस्टम को भेज सकते हैं। और अगर ये दावे सच हैं तो आने वाला वक्त israel के लिए किसी बड़े खतरे से कम नहीं है। आपको बता दें कि hezbollah के तरकश में कई तरह के heavy bomb, rockets, ballistic missile, anti aircraft, anti tank और एंटी शिप मिसाइलें हैं। hezbollah के पास फलक वन और फलक टू अनगाइडेड रॉकेट्स हैं, जिनकी रेंज 11 किलोमीटर है। हालाँकि hezbollah के कुछ रॉकेट्स एकदम सटीक हमला नहीं करते और इनमें तीन किलोमीटर तक की गलती हो सकती है। इसको लेकर लेबनानी सेना के रिटायर्ड जनरल और मिलिट्री एनालिस्ट खलील हेलऊ का कहना है कि hezbollah के पास iran की बैलिस्टिक मिसाइलें हैं, जिनका इस्तेमाल होना अभी बाकी है।
इनमें फतेह 110 जो एक सटीक हमला करने वाली गाइडेड मिसाइल है, इसकी रेंज 300 किलोमीटर तक है। ये तेल अवीव और यरूशलेम तक आसानी से पहुंच सकती है। वहीं कंट्रोल रिस्क कंसल्टेंसी के एसोसिएट एनालिस्ट डायना एराक्जी का कहना है कि साल 2006 में कथित रूप से hezbollah के पास 15,000 रॉकेट्स थे, जबकि अनाधिकृत अधिकारियों के अनुमान ये संकेत देते हैं कि हालिया दिनों में hezbollah ने इस संख्या में 10 गुना ज्यादा बढ़ोतरी की है। बड़ी बात यह है कि hezbollah के पास रॉकेट्स के अलावा हजारों की संख्या में कामिकेज ड्रोन हैं, जो बेहद ही कम ऊंचाई पर उड़ान भर सकते हैं। और हाल ही में hezbollah के दो ड्रोन्स ने israel के तमाम सैन्य अड्डों का वीडियो रिकॉर्ड किया था, जो बेहद ही कम ऊंचाई पर उड़ते हुए israel में घुस गए थे। वहीं सैनिकों की बात की जाए तो hezbollah एक बार में एक लाख से ज्यादा लड़ाकों को लामबंद कर सकता है, जो israel के लिए एक बड़ी चुनौती हो सकते हैं। इसके अलावा hezbollah के पास रूस और चीन की कुछ ऐसी मिसाइलें हैं जो एक बार में israel के सभी समुद्री तटों पर अटैक करने के काबिल हैं।